पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। Bihar में भोज की राजनीति खूब होती है। दावते इफ्तार का कार्यक्रम हो या फिर दही चूड़ा का कार्यक्रम, इस कार्यक्रम में जो राजनीति पकवान पकते हैं, जो राजनीति तड़के लगते हैं, उससे Bihar के साथ-साथ देश भर की जनता काफ़ी उत्सुक रहती है जानने के लिए कि आखिरकार भोजन कैसा पका है, राजनीति का भोजन कैसा पक रहा है, या फिर आने वाले दिनों में इस पकवान की वजह से जो संबंधों में खटास आ रही है उसमें मधुरता आएगी। और जब बात Bihar की है तो Bihar में दही चूड़ा का भोज हो या फिर इफ्तार का कार्यक्रम हो, कई तरह के बदलाव इन दोनों कार्यक्रमों में देखने को मिलते हैं। 2022 में दावत इफ्तार कार्यक्रम में जब नीतीश कुमार, तेजस्वी यादव और लालू प्रसाद यादव के आवास पर गए थे, तब से Bihar की राजनीति की आबोहवा बदली बदली सी नजर आने लगी थी। तेज प्रताप यादव ने चाचा की एंट्री का बोर्ड भी लगा दिया, तो इधर बेचैनी भारतीय जनता पार्टी के लोगों की बढ़ गई और इतनी बेचैनी बढ़ गई कि अमित शाह को नीतीश कुमार के पास फोन भी करना पड़ा और ये पूछना पड़ा कि क्या वाकई में आप पलटने वाले हैं क्या। नीतीश कुमार ने बड़े शालीनता से कह दिया, नहीं नहीं, ये सब फिजूल की बातें हैं। और अगले ही दिन नीतीश कुमार ने Bihar में एनडीए का गठबंधन तोड़ के Bihar में नई सरकार महागठबंधन की बना ली। और अब फिर बारी आई Bihar में दही चूड़ा की। एक साल के बाद Bihar में दही चूड़ा का कार्यक्रम, डेढ़ साल कह सकते हैं, डेढ़ सालों के बाद Bihar में दही चूड़ा का कार्यक्रम होता है और इनके पीछे कई परिस्थितियां बदलती हैं। नीतीश कुमार इंडिया के साथ-साथ एक गठबंधन बनाते हैं जिसमें मोदी के रथ को रोकना होता है। नीतीश कुमार को लगता है कि उनके लिए प्रधानमंत्री का रास्ता आसान हो जाएगा, लेकिन समय ब समय ये रास्ता जितना ही आसान नीतीश कुमार को दिख रहा था, कांग्रेस उसे और कठिन बनाते चली गई। बारी आई दही चूड़ा की। 2014-2015 की राजनीति की याद दिलाती है ये दही चूड़ा का कार्यक्रम। 2017 में भी कुछ ऐसा ही प्रकरण हुआ था जब लालू प्रसाद यादव ने नीतीश कुमार को दही का टीका लगाया और देश में प्रधानमंत्री का उम्मीदवार बनाने का सपना दिखाया था। तब भी नीतीश कुमार के लिए ये राहें आसान नहीं थी। लेकिन अब आप सोचेंगे कि इसमें भारतीय जनता पार्टी की लॉटरी कैसे लग रही है। चलिए इसके पीछे थोड़ी सी हम आपको राजनीति और पीछे का प्रकरण बताएंगे।
तो बताएं आपको कि Bihar के राजनीतिक गलियारे में हाल के महीनों में एक चर्चा आम रही। विपक्षी दलों के गठबंधन इंडी अलायंस में नीतीश कुमार के जदयू समेत 28 दल हैं। नीतीश ने ही सबसे पहले विपक्षी दलों का जमावड़ा लगाया, तब से उन्हें इंडी अलायंस का संयोजक बनाने की बात होती रही। इनमें हो रहे विलंब से नीतीश कुमार के नाराज होने की खबरें भी आती रहीं। इंडिया अलायंस की पांचवी बैठक में उनके संयोजक बनाने का प्रस्ताव राहुल गांधी ने यह कहते हुए ठुकरा दिया कि टीएमसी नेता और बंगाल के सीएम ममता बनर्जी हालांकि इसके खिलाफ है। नीतीश ने तब भी बड़ी शालीनता से संयोजक बनने का इनकार कर दिया। नीतीश के नाराज होने की चर्चा होने लगी और चर्चा थी कि लालू यादव और नीतीश कुमार के बीच इन बातों को लेकर खटपट हो गई है। हालांकि इस शंका को नीतीश ने तब निर्मूल साबित किया जब वे लालू, लालू राबड़ी आवास पर आयोजित दही चूड़ा भोज में पहुंच गए। लालू ने भी गुलदस्ता देकर उनका स्वागत किया, पर क्या अब यह मान लेना चाहिए कि दोनों के बीच खटास खत्म हो गई। साल 2022 में एनडीए में रहते नीतीश कुमार लालू राबड़ी आवास पर आयोजित इफ्तार पार्टी में शामिल हुए थे, लेकिन इन दिनों इसके उलट एक अंदाज 2017 में भी दिखा। तब वे महागठबंधन के सरकार के मुखिया थे। बरसों बाद लालू राबड़ी आवास पर लालू ने दही चूड़ा का भोज कराया था। भोज का लंबा अंतराल इसलिए रहा कि चारा घोटाले में लालू रांची की जेल में सजा काट रहे थे। लालू के 2017 में दिए दही चूड़ा भोज की सियासत यह रही कि उन्होंने नीतीश को दही का टीका लगाया। लोगों को यही लगा कि छोटे भाई बड़े भाई अब कभी अलग नहीं होंगे, पर हुआ ठीक इसके उल्टा। भोज के छह महीने के बाद ही नीतीश कुमार ने महागठबंधन छोड़ दिया। फिर वो भाजपा के नेतृत्व वाले एनडीए में शामिल हुए, एनडीए सरकार के सीएम बन गए। मौजूदा हालात में नीतीश को लेकर फिर चर्चाओं का बाजार गर्म है कि इंडिया अलायंस में मची खींचतान में अपने सामंजस्य स्थापना गठबंधन में नहीं मिल जाने की वजह से नीतीश नाराज है। चर्चा तो ये भी है कि बीजेपी से नीतीश कुमार की बातचीत का भी अंतिम दौर है। सैद्धांतिक सहमति के बावजूद कुछ शर्तों को लेकर मामला अटका हुआ है। इस बारे में तरह तरह की अटकलें हैं। कोई कह रहा है कि सीएम पद पर पेंच फंसा है तो कुछ अनुकूल अवसर की बात कर रहे हैं। बीजेपी ने भी नीतीश के बारे में अपने सुर बदल लिए। नीतीश के बीच अपने मजबूत करने में लगे हैं। शिक्षक नियुक्ति से लेकर महिलाओं को शिक्षक नियुक्ति में पचास फीसदी आरक्षण देना हो। अब बात 22 जनवरी की करते हैं। अगर नीतीश कुमार 22 जनवरी को अयोध्या रामलला के मंदिर प्राण प्रतिष्ठा में जाएंगे तो बात ही वहां से महागठबंधन सरकार की खत्म हो जाएगी, यानी कि बीजेपी की लॉटरी लगनी फिर से तय मानिए।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।